नमस्ते छात्रों, आज एक बार फिर से आप आपका स्वागत है हमारे YouTube channel India old age में। देखिए छात्रों, इस वीडियो में हम इतिहास किसे कहते हैं के बारे में बताएंगे। तो इस वीडियो में आपको इतिहास की परिभाषा, इतिहास शब्द का अर्थ आदि के बारे में जानने को मिलेगा और भारतीय इतिहास के को कितने भागों में बांटा गया है उसके बारे में हम बताएंगे और संपूर्ण इतिहास जो भारतीय इतिहास है उसके बारे में हम आगे के वीडियोज़ में भी आपको बताएंगे। तो यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी दबाइएगा ताकि आपको नए नए वीडियोज़ देखने को मिल सके। तो चलिए आज जानते हैं हम इतिहास के बारे में। तो देखिए छात्रों, इतिहास शब्द इतिहास शब्द है, इसका अर्थ क्या होता है, ठीक है। तो इतिहास शब्द है यह संस्कृत भाषा के तीन शब्दों से मिलकर बना है। कौन कौन से वो तीन शब्द? इति, है और आस, ठीक है। तो इतिहास शब्द संस्कृत भाषा के तीन शब्दों से मिलकर बना है, इति प्लस है प्लस आस, ठीक है। तो इति, इति का अर्थ होता है ऐसा ही है, निश्चित रूप से, और आस अर्थात था, ठीक है। तो इति प्लस है प्लस आस, इसका अर्थ क्या हुआ? ऐसा ही निश्चित रूप से था, ऐसा ही निश्चित रूप से था। अर्थात हम कह सकते हैं कि जो घटनाएं अतीत काल में, है ना, अतीत काल मतलब जो बीत गया, निश्चित रूप से घटी हैं, वही क्या है? इतिहास। दूसरे शब्दों में हम ये भी समझ सकते हैं कि इतिहास के इतिहास के अर्थ को हम दूसरे शब्दों में इस प्रकार से भी समझ सकते हैं, व्यक्ति, समाज, देश की महत्वपूर्ण विशिष्ट एवं सार्वजनिक क्षेत्र की घटनाओं का कालक्रम से लिखा हुआ विवरण, तथ्यों घटनाओं का कालक्रमानुसार विवेचन ही क्या है? इतिहास है, ठीक है। तो कोई आपको यदि इतिहास के बारे में परिभाषा पूछे तो आप बता सकते हैं कि व्यक्ति, समाज, देश की महत्वपूर्ण विशिष्ट एवं सार्वजनिक क्षेत्र की घटनाओं का कालक्रम से लिखा हुआ विवरण, तथ्यों घटनाओं का कालक्रमानुसार विवेचन ही क्या है? इतिहास है, ठीक है।
अब देखिएगा इतिहास के पिता, तो हेरोडोटस, हेरोडोटस, हेरोडोटस को इतिहास का पिता कहा जाता है। हेरोडोटस का जन्म चार सौ चौरासी ईसा पूर्व में एशिया के माइनर के हेलिकार्नेसस में हुआ था। रोमन दार्शनिक सिसरो ने हेरोडोटस को इतिहास का जनक अथवा इतिहास का पिता कहा है। कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं कि इतिहास का पिता का, किसे कहा गया है, तो वो है हेरोडोटस। हेरोडोटस यूनान के प्रथम इतिहासकार एवं भूगोलवेत्ता थे। हेरोडोटस का संस्कृत नाम हरिदत्त था, ठीक है। और हेरोडोटस द्वारा लिखित जो पुस्तक है वह है हिस्टोरिका है, ठीक है। ये दो तीन क्वेश्चन बनते हैं। इतिहास का पिता किसे कहा गया है? किसे कहा गया है? हेरोडोटस को। हेरोडोटस हैं, उनके संस्कृत का नाम क्या था? हेरोडोटस का संस्कृत का नाम है हरिदत्त। और हेरोडोटस की पुस्तक का नाम क्या है? हिस्टोरिका, ठीक है। अब देखिए भारतीय इतिहास का पिता किसे कहा गया है, वो है मेगस्थनीज। तो भारतीय इतिहास का पिता मेगस्थनीज को कहा जाता है। मेगस्थनीज कौन थे? यूनान के राजदूत। और मेगस्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में पाटलिपुत्र के बारे में लिखा है। मेगस्थनीज सेल्यूकस निकेटर द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य की राज्यसभा में भेजा गया। इसके पूर्व वह आर्कोसिया के क्षत्रप के दरबार में सेल्यूकस का राजदूत रह चुका था, ठीक है। संभवतः है मेगस्थनीज ईसा पूर्व 304 से 299 के बीच में आया था, पाटलिपुत्र की सभा में उपस्थित हुआ था, ठीक है। तो कई बार देखिए छात्रों यहाँ पर क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि भारतीय इतिहास का पिता, इतिहास का पिता कौन था? हेरोडोटस। और भारतीय इतिहास का पिता मेगस्थनीज। कौन था मेगस्थनीज? यूनान का राजदूत, यूनानी राजदूत था। पुस्तक का नाम इंडिका था। कहाँ पर आया था? पाटलिपुत्र में। किसके राज दरबार में? चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में। किसने भेजा था? सेल्यूकस निकेटर ने, ठीक है। कब? 304 ईसा पूर्व से 299 ईसा पूर्व के बीच में ये आया था। अब देखिए आधुनिक इतिहास का जनक, तो आधुनिक इतिहास का जनक कौन है? Bishop William Stubbs. तो आधुनिक इतिहास का जनक किसे कहा गया है? बिशप विलियम स्टब्स को, ठीक है।
तो देखिए छात्रों, हमने यहाँ पर इतिहास के परिभाषा के बारे में पढ़ा, इतिहास होता है क्या, इतिहास का अर्थ क्या है, इसके बारे में हमने थोड़ी जानकारी प्राप्त करी है। और भारतीय इतिहास का पिता, आधुनिक इतिहास का जनक और इतिहास का पिता किसे कहा गया, इनके बारे में पढ़ा। एक आधे क्वेश्चन इसमें से पूछ लेते हैं। अब देखिएगा, भारतीय इतिहास को कितने भागों में बांटा गया है। तो भारतीय इतिहास को पढ़ने के लिए, जानने के लिए इसको तीन भागों में बांटा गया है, ताकि पढ़, पढ़ने में, याद करने में थोड़ी सरलता आए। इस हिसाब से इसका सिलेबस बनाया गया है। और भारतीय जो इतिहास है इसको तीन भागों में बांटा गया। वो कौन कौन से तीन भाग? प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और आधुनिक भारत का इतिहास। तो देखिएगा छात्रों, यहाँ पर हमने ओनली इतिहास की परिभाषा के बारे में पढ़ा है। आगे के जो वीडियोज हैं उनमें आपको प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और आधुनिक भारत के इतिहास के बारे में देखने को, पढ़ने को मिलेगा। और हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको भारतीय इतिहास के बारे में नई नई जानकारी प्राप्त हो सके। और हमने यहाँ पर कोशिश करी है कि हम आपको आपकी जैसे फर्स्ट ग्रेड टीचर की फर्स्ट ग्रेड की जो एग्ज़ाम है, सेकंड ग्रेड की एग्ज़ाम है, NET है, RAS है, IAS है, इनके बारे में हम आपको इन एग्ज़ाम्स को ध्यान में रखते हुए हमने सिलेबस को रेडी करा है, वीडियोज़ हमने बनाए हैं। तो आप हमारे वीडियोज़ देखते रहिए और आप हमें Facebook पे लाइक और शेयर कर सकते हैं और आप Twitter पे हमें फॉलो कर सकते हैं और WhatsApp पे जो हमारा ब्रॉडकास्ट चैनल है उससे जुड़ सकते हैं ताकि आपको नए नए वीडियोस प्राप्त हो सके। धन्यवाद।